Hello दोस्तों, बात है 4 दिसंबर 1982 को ऑस्ट्रेलिया में एक बच्चे का जन्म हुआ जिसका नाम Nick Vujicic था। Nick Vujicic अन्य बच्चों की तरह स्वस्थ थे, लेकिन उनमें एक कमी थी। वे फोकोमेलिया नाम के एक दुर्लभ विकार के साथ पैदा हुए थे, जिसके कारण उनके दोनों हाथ और पैर नहीं थे। डॉक्टर हैरान थे कि Nick Vujicic के हाथ पैर क्यों नहीं हैं। Nick Vujicic के माता-पिता को यह चिंता सताने लगी थी कि Nick Vujicic का जीवन कैसा होगा, एक बिना हाथ पैर वाले बच्चे का भविष्य कैसा होगा। बचपन के शुरुआती दिन बहुत मुश्किल थे। Nick Vujicic के जीवन में कई तरह की मुश्किलें आने लगी। उन्हें न केवल अपने स्कूल में कई तरह की मुश्किलों का सामना करना पड़ा, बल्कि उनके विकलांगता और अकेलेपन से वे निराश के अंधकार में डूब चुके थे। वे हमेशा यही सोचते थे और ईश्वर से हमेशा प्रार्थना करते थे कि काश उनको हाथ पांव मिल जाए। वे अपनी विकलांगता से इतने निराश थे कि 10 वर्ष की उम्र में उन्होंने आत्महत्या करने की कोशिश की, लेकिन फिर उनकी मां के द्वारा दिए गए एक लेख को पढ़कर उनका जीवन के प्रति नजरिया पूरी तरह से परिवर्तित हो गया। यह लेख एक समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ था, जो एक विकलांग व्यक्ति की अपनी विकलांगता से जंग और उस पर विजय की कहानी थी। उस दिन उन्हें यह समझ आ गया कि वे अकेले व्यक्ति नहीं हैं जो संघर्ष कर रहे हैं। निक धीरे-धीरे यह समझ चुके थे कि वे चाहे तो अपनी ज़िंदगी को सामान्य तरीके से जी सकते हैं। निक धीरे-धीरे पैर की जगह पर निकली हुई अंगुलियों और कुछ उपकरणों की मदद से लिखना और कंप्यूटर पर टाइप करना सीख लिया। 17 वर्ष की उम्र ने अपने प्रार्थना समूह में व्याख्यान देना शुरू कर दिया। 21 वर्ष की उम्र में निक ने अकाउंटिंग और फाइनेंस में ग्रेजुएशन कर लिया और एक प्रेरक वक्ता के रूप में अपना करियर शुरू किया। उन्होंने एटीट्यूड is attitude नाम से अपना कंपनी बनाई और धीरे-धीरे Nick Vujicic को दुनिया में एक ऐसे प्रेरक वक्ता के रूप में पहचाना जाने लगा जिनका खुद का जीवन अपने आप में एक चमत्कार है। उन्होंने प्रेरणा और सकारात्मक का संदेश देने के लिए लाइफ विथ आउट लिम्ब नाम से गैर लाभकारी संगठन भी बनाया। 33 वर्ष Nick Vujicic आज नाम सिर्फ एक सफल प्रेरक वक्ता है, बल्कि वे वह सब कर सकते हैं जो एक सामान्य व्यक्ति करता है। जन्म से ही हाथ पैर न होने के बावजूद वे गोल्फ व फुटबॉल खेलते हैं, तैरते हैं, स्काई ड्राइविंग और सर्फिंग भी करते हैं। यह अपने आप में एक उल्लेखनीय उपलब्धि है, लेकिन इससे भी ज़्यादा प्रभावित करने वाली बात है उनकी जीवन के प्रति खुशी और शांति की सम्मोहक भावना। आज वे दुनिया को जिंदगी जीने का तरीका सिखा रहे हैं। निक ने भौतिक सीमाओं में जकड़े के बजाय अपने जीवन का नियंत्रण करने की शक्ति पाली और आशा के इसी संदेश के साथ 44 से अधिक देशों की यात्रा की है। जहां हम छोटी-छोटी बातों से परेशान हैं और हताश हो जाते हैं, वहीं Nick Vujicic जैसे लोग हर पल यह साबित करते रहते हैं कि असंभव कुछ भी नहीं है, प्रयास करने पर सब कुछ आसान हो जाता है। तो दोस्तों, इसी तरह के मोटिवेट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।